कि साथियों जोहार कि मैं अभी कि कुरंटाइन में हूं कि सुनकर थोड़ा आश्यर लग रहा होगा कि जो प्रति दिन कि अपने नियमित कारियों में मैं लगा रहा था था कि आज मुझे कुरंटाइन होना पड़ा आप सब को मालूम है हमारे कैबिनेट मंत्री और हमारे मानने विधायक कुरंटा पॉजिटिव पाए गए हैं और इनकी मुलाकात हमसे भी हुई है और भी लोगों से हुई है और इतियातन के तौर पर मैं अभी कुरंटाइन में हूँ चिंता करने क्या हो सकता नहीं है बहुत जल्द यह भी परिशानी खत्म हो जाएगी है आप लोगों से यह गुजारिस होगी संक्रमन अभी टला नहीं है हम लोग बहुत ही बहतर और सामंजश बनाते हुए इस संक्रमन से जंग लड़ रहे हैं हमारे राजवाशियों की सूझ बूझ सरकार के आदेसों का नियमित रूप से पालन करते हुए जो आप लोगों ने धैर दिखाया है और आज उसका नतीजा है कि हम करोना को लेकर के राज में किसी भी तरगे का कोई अफ्रात अफ्री नहीं है लेकिन बिगत दिनों से लोग डाउन खोलने की प्रक्रिया भारत सरकार ने प्रारम कर दी और कई राज्यों से लोगों का आना जाना विपारी साथियों का आना जाना उद्योग भंदे और अर्थ विवस्था को गती देने में लोग लगे हुए हैं इस संक्रमन में भी अपनी जान जोखिम कर देश को राज को मजबूती देने में लगे हैं मैं बहुत आज की इस परिश्थिती से आउगत हूं बहुत अच्छी तरीके से इस हालात को समझ रहा हूं कई चुनोतियों के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और मुझे लग रहा है कि जो चुनोती मेरे लिए है इस राज के बतौर मुक्मंत्री होने के वजह से अभी यह चुनोती सिर्फ मेरे लिए नहीं सबी लोगों के लिए आप सब के लिए भी र्यक्तिकत रूप से यह चुनोती है आज इस संक्रमन का कोई इलाज नहीं है इस संक्रमन का एक ही मात्र अभी मौजुदा इलाज है कि सरकार दुआरा दिये जारे निर्देशों का पालन करना सोशल डिस्टेंसिंग के साथ चेहरे पे मास लगाकर हाथों को नियमित रूप से धोते हुए इस तरीकी के कई उप्चार की इस संक्रमन का अभी का मात्र उपाए है और मैं उमीद नहीं पूरा भरोशा भी कर रहा हूँ कि आप सब लोग इसका पालन करते होंगे आज साइद लोगों की तकलीफ और लोगों की समस्या देखकर मुझसे रहा नहीं जाता और मैं लोगों के बीच अधिक इस करोना के संक्रमन के दौरान रहा हाला कि अभी तक कोई अधिकारिक पूस्टी नहीं हुई है लेकिन चुकि इस संक्रमन का ना कोई चेहरा है ना कोई पहचान है जो तूटी-पूटी जानकारी है उसी के अनुरूप हम लोग आगे बढ़ रहे हैं आज इस इतियातन के तौर पर मैं कुछ दिनों के लिए कुरंटाइन में रहूंगा कि संबहुता मुलाकात नहीं हो पाएगी आप सभी लोगों से आप लोगों की कोई समस्याई होंगी आपको पता है हमारा वाटसब, फेस्बूक सभी काम करते हैं आप उसमें अपना संदेश डाल सकते हैं पत्र लिख सकते हैं और आपके समस्याओं को निश्चित रूप से हम गंबिरता से लेंगे और अच्छो साइथ होने क्या हो सकता नहीं है हिम्मत से काम लेनी क्या वह सकता है आज इस अंक्रमन से हम सब को मिलकर लड़ना है आज इसलिए मैं यह संदेश साब तक पहुंचा रहा हूं काफी मीडिया में अख़वारों में टीवी चैनलों में चल रहा है कि जार्खन के मुखमंत्री को कोरोना हुआ या तरह कि अफवाएं उड़ रही है उन अफवाओं को बिल्कुल और गती ना मिले इसलिए मुझे यह संदेश आपके बीट में देना पड़ा कि ऐसे घबराने के आवसकता नहीं है और हम लोग निसित रूप से इन सब चीजों को भी ध्यान में रखते हुए आज मैं कुछ दिनों तक के लिए लोगों से मिलना जुलने पर मैंने रोक लगा रखी है और बहुत जल्द उमीद करते हैं हम लोग पुना और बहतर तरीके से मिलेंगे आप सब लोग अपना ख्याल रखेंगे अपने बाल बच्कों का ख्याल रखेंगे दनेवाद जोहार